दूसरी तरफ पहाडों पर मौसम का मिज़ाज बदल चुका है क्योंकि रविवार को एक बार फिर से बर्फबारी ने दस्तक दे दिये गुलमर को मनाली, चमोली यहां जबरदा स्नोफॉल हुआ है पहाड पर बर्फबारी के बाद दिल्ली NCR में ठंडी हवाएं चल रही हैं, थोड़ा मौसम का मिज़ाज दिल्ली NCR में भी बतला हुआ नजर आया उत्तर भारत के तीन राज्यों में हुई बर्फबारी की ये तीन तक्वीरे हैं जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में रविवार को आस्मान से बर्फब की पोहारें गिरी जिसके बाद इन राज्यों में मौसम शुष्क हो गया, तापमान में गिरावट देखनी को मिल मार्च में डिसंबर और जनवरी जैसे हाला, पहाड पर बर्फब की बरसा, मौसम का मिजाज, जमीन पर तफेदी का राज्यों दिल्ली NCR में पारा रिकॉर्ट रोड रहा है, तो पहाडों पर जबर्जस्त बर्फबारी हो रही है ये तस्वीरे जम्मू कश्मीर के गुलमर्क की है, मार्च में मौसम ने करवट बढ़ ली, तो सैलानियों के चेहरे खेल उठे, परेटक अपने होटलों से बाहर निकल आए जन्नत की जमीन पर ऐसे खुशगवार मौसम में सैलानी जिंदेगी का वो लमह गुजार लेना चाहते हैं, जो ताउम्र उनके लिए खुद्रत का अन्मोल तुफा सावित हो गुलमर्थ में परेटकों ने बरबारी का मज़ा तो लिया ही, इसनों इस कींग का भी भरपूर आनन उठाया यही वजए कि इन देनों देश के अलग-अलग हिस्सों से सैलानी गुलमर्थ पहुँच रहे हैं, ताकि कुद्रत के इस करिश्मे का निदार कर सकें यह तस्वीरें हिमाचल प्रदेश के मनाली की हैं, जहां कि तस्वीर आपको डिसंबर और जन्वरी का एहसास दिला देंगी रविवार को यहां इतनी जादा बरबारी हुई कि गाडियों को अटल टनल से गुजरने पर रोक लगा दी गई ऐसे में थैलानियों ने बरबारी का जमकरलुप्त उठाया शिमला और आसपास के इलाकों में दिन में ही अंधेरा छा गया हिमाचल में रोटांग और लाहोर इस्पुती में बरबारी के सासाथ पूरे दिन हलकी बुनाबानी भी होती रही उत्रखंड के चमॉली में आसमान से बरब की फुहारेंगरी बद्रिनाथ की इन तस्वीरों को देखिए रूई के माफिक आसमान से बरबारी हो रही है जिसके बाद तमाम रास्ते एहतियातन बंद कर दिये गए इस बीच मौसम बिभाग ने आज और कल दो दिन ऐसे ही मौसम बने दहनी की संभावना जताई है गुलमर्क से पीर जादा मुदासिर एहमद और मनाली से मनमिंदर अरोडा के साथ चमूली से अशोक से माल की रिपोर्ट